Hello friends, ADRA division South Eastern Railway C N W technician three departmental question paper में आप लोग का स्वागत है। ये एग्जाम 11 जून 2024 को कंडक्ट हुआ था। फर्स्ट पार्ट में 55 क्वेश्चन तक सॉल्व हो गया था। तो चलिए आज सेकंड पार्ट में 56 नंबर क्वेश्चन से सॉल्व करते हैं। तो डायरेक्ट क्वेश्चन में चलते हैं। 56 नंबर क्वेश्चन, मेमोरेंडम को हिंदी में क्या कहते हैं? तो यहीं पर आप लोग का जो मेमोरेंडम वर्ड है इसका हिंदी मीनिंग क्या है? तो ये हो जाएगा आप लोग का ज्ञापन हो जाएगा। ऑप्शन बी के साथ चलिए नेक्स्ट चलते हैं। Dash gas is used in MIG welding. तो मिग वेल्डिंग में कौन सा गैस यूज होता है? तो पहले मिग का फुल फॉर्म देख लेते हैं। ये होता है मेटल इनर्ट गैस वेल्डिंग। तो यहीं पर जो ऑप्शन दिया गया है इसमें अगर सही ऑप्शन चूज करेंगे तो ये हो जाएगा कार्बन डाइऑक्साइड। एक carbon dioxide gas MIG welding में यूज होता है। ऑप्शन ए के साथ चलिए। Meaning of PCO in workshop. तो यहीं पर जो वर्कशॉप में एक पीसीओ बोल के वर्ड यूज होता है, तो ये पीसीओ क्या होता है, इसका फुल फॉर्म क्या है, ये कौन सा ऑर्गेनाइजेशन है? तो ये हो जाएगा प्रोडक्शन कंट्रोल ऑर्गेनाइजेशन, इसका ही शॉर्ट नेम पीसीओ होता है। ऑप्शन ए के साथ चलिए। Machine use to test hardness of material. तो कोई भी मटेरियल का हार्डनेस को टेस्ट करने के लिए जो मशीन यूज होता है उसका नाम होता है ब्रिनेल होता है। तो जैसे कि बी एच एन नंबरिंग होता है, मटेरियल का जो हार्डनेस को जो टेस्ट करते हैं, इसके बाद इसका जो हार्डनेस कितना है इसको बी एच एन नंबर में इसको स्पेसिफाई किया जाता है। Brinell hardness number, Brinell hardness number B H N. In C L W pattern JE gets dash incentive percentage. तो यहीं पर देखिए, जैसे कि आप लोग का व्हाट्सएप में जो इंसेंटिव के लिए दो पैटर्न यूज किया जाता है, एक तो सी एल डब्ल्यू पैटर्न जो कि चित्तरंजन लोकोमोटिव वर्क्स ये एक पैटर्न होता है, और एक तो होता है जी I S होता है ग्रुप इंसेंटिव स्कीम। तो ये दो प्रकार का आप लोग का जो इंसेंटिव पैटर्न है, इसमें जो C L W Chittaranjan locomotive जो आप लोग का इंसेंटिव स्कीम या पैटर्न में जेई जूनियर इंजीनियर को कितना परसेंटेज यहीं पर इंसेंटिव मिलता है, तो ये हो जाएगा 80%। जैसे कि सी एल डब्ल्यू पैटर्न के अनुसार यहीं पर जो कैटेगरी ऑफ वर्कर्स रहेंगे ये थ्री कैटेगरी रहेंगे, तीन कैटेगरी का वर्क आप लोग का एम्प्लॉय रहेंगे, वर्कर रहेंगे, तो जैसे कि डी डब्ल्यू हो गया, ये डायरेक्ट वर्कर, तो इनको मिलेगा हंड्रेड परसेंट इंसेंटिव, जो कि आप लोग का टेक्नीशियन जो है ये सब आते हैं टेक्नीशियन। इसके साथ साथ ये देख लीजिए ई I W, ये क्या होता है, ये होता है essentially indirect worker, essential indirect worker, इनको मिलता है एटी परसेंट इंसेंटिव, जो कि जैसे कि यहीं पर दिया है जूनियर इंजीनियर जेई। इस हिसाब से और एक आप लोग का कैटेगरी एम्प्लॉई आते हैं या वर्कर आते हैं, ये होते हैं इनडायरेक्ट वर्कर I W, जिनको कि इंसेंटिव मिलता नहीं, no incentive. Dash number of isolating cocks are fitted in ICF coach, ये भी रिपीटेड क्वेश्चन है। आईसीएफ कोच में कितना आइसोलेटिंग कॉक यूज होता है, तो ये पाँच के संख्या में यूज होता है। इसका लोकेशन आप लोग देख सकते हैं, जैसे कि बीपी एन एफ पी, ये ब्रांच पाइप डार्ट कलेक्टर के पास देखिए बीपीएफपी दोनों का, इसके जस्ट आगे आप लोग का दो के संख्या में आइसोलेटिंग कॉक रहेगा, एक आप लोग का बीपी ब्रांच पाइपलाइन के लिए, एक फीड पाइप ब्रांच पाइपलाइन के लिए, ये हो गया दो के संख्या में। बोगी आइसोलेटिंग कॉक दोनों बोगी के लिए, बोगी आइसोलेटिंग कॉक ये दो बोगी के लिए दो के संख्या में, तो ये दो दो चार हो गया। और एक आप लोग को पैसेंजर इमरजेंसी अलार्म वाल्व को इसको आइसोलेट करने के लिए अंडर गियर सेक्शन में ये रहेगा आप लोग का एक के संख्या में आइसोलेटिंग कॉक रहेगा। पैसेंजर इमरजेंसी अलार्म वाल्व जैसे कि एसीपी होता है, एसीपी होने से अगर किसी कारण रीसेट नहीं हो पाता है तो नीचे से अंडर गियर सेक्शन से ही इसको आइसोलेट किया जाता है। तो इसी प्रकार आप लोग का जो पांच रहेगा isolating cock total under gear section में रहेगा। Axle load of AC coach, तो यहीं पर देखिए एक्सेल लोड पूछा है एसी कोच के लिए, तो यहीं पर ऑप्शन के अनुसार 16.3 टन हो जाएगा, जो कि आईसीएफ कोच के लिए देख लीजिए, आईसीएफ कोच के लिए एसी, आईसीएफ का एसी कोच के लिए 16.25 टन, जिसको कि अप्रोक्सीमेटली 16.3 लिया गया है, लेकिन है 16.25। तो आईसीएफ कैटेगरी में नॉन एसी कोच के लिए 13 टन, इसी हिसाब एलएचबी कोच के लिए ये आप लोग का एसी हो या नॉन एसी दोनों कैटेगरी के लिए ये होता है 16.25 टन। वंदे भारत के लिए 17 टन। तो ये भी आप लोग ज़रूर याद रखें। तो ऑप्शन के अनुसार आप लोग 16.3 टन में जा सकते हैं। Lateral and longitudinal guidance to wheel of ICF bogie is taken from. तो यहीं पर देखिए लेटरल भी पूछ रहा है, लॉन्गिट्यूडिनल दोनों ही आप लोग का गाइडेंस जो है ये व्हील के लिए है, जो कि आईसीएफ बोगी के लिए। ये किसके माध्यम से लेटरल और लॉन्गिट्यूडिनल गाइडेंस लेगा, तो ये हो जाएगा आप लोग का डैशबोर्ड का माध्यम से। ऑप्शन ए के साथ चलिए। Length of LHB coach is dash M M, ये भी रिपीटेड क्वेश्चन है, लेंथ पूछा है एलएचबी कोच का। तो यहीं पर ऑप्शन में देखेंगे तो आप लोग को ये पहला ऑप्शन तेईस हज़ार पाँच सौ चालीस एम एम ये हो जाएगा सही आंसर। तो इसमें भी थोड़ा डाटा देख लीजिए, जैसे कि एलएचबी कोच के लिए ये पूछा है तो यहीं पर देख लेंगे लेंथ ओवर हेड स्टॉक, यही आप लोग का क्वेश्चन में आया है तेईस हज़ार पाँच सौ चालीस एम एम, जो कि head stock to head stock, end body to end body, ये है आप लोग का एलएचबी कोच के लिए लेंथ ओवर हेड स्टॉक का ये dimension. Length over coupler CBC से सीबीसी ये चौबीस हज़ार एम एम। इसी हिसाब से आप लोग इसका देख लीजिए, इसका विड्थ कितना होगा, width over body three two four zero M M, और इसका हाइट भी देख लीजिए तो हाइट हो जाएगा four zero three nine M M, चार हज़ार उनचालीस एम एम। तो ये भी डाटा जो एक्स्ट्रा सब बताया जा रहा है जरूर नोट डाउन करके रख लीजिए, और यही ही आप लोग का नोट्स होगा, इसके लिए कोई भी दूसरा प्रकार का नोट्स का ज़रूरी नहीं है। यही सब चीज़ आप लोग नोट डाउन कीजिए और अपना नोट्स खुद बनाइए और किसी का पीछे जाना नहीं है। Number of brake cylinders in one LHB coach, तो यहीं पर देखिए एक एलएचबी कोच में कितना ब्रेक सिलेंडर लगता है, तो ये आठ के संख्या में लगता है, जिसका कि डायमीटर, डायमीटर कितना होता है, ये होता है दस इंच या दो सौ पचपन एम एम।
Cylinder piston stroke of LHB coach is dash M M. यहीं पर देखिए सिलेंडर पिस्टन स्ट्रोक पूछ रहा है एलएचबी कोच के लिए, जो सिलेंडर का पिस्टन स्ट्रोक ये दस एम एम होगा। तो यहीं पर देख लेते हैं मिनिमम पिस्टन स्ट्रोक ये एलएचबी कोच के लिए, एलएचबी कोच का ब्रेक सिलेंडर के लिए, तो ये कितना हो जाएगा, ये टेन एम एम। और मैक्सिमम आप लोग का अगर क्वेश्चन में आता है maximum piston stroke LHB coach के लिए, एलएचबी कोच का सिलेंडर के लिए, तो ये हो जाएगा ट्वेंटी वन एम एम। तो ये भी ज़रूर नोट डाउन कर लीजिए। The inspection done in yard is called. तो यहीं पर देखिए जो भी निरीक्षण करेंगे यार्ड में, ये इसको हम लोग क्या बोलेंगे, इसको हम लोग बोलेंगे प्री इंस्पेक्शन बोलेंगे, इसको बोलेंगे प्री इंस्पेक्शन। जैसे कि आप लोग का कोई भी आप लोग का टर्मिनेटिंग ट्रेन जो कि आप लोग का यार्ड में आप लोग स्टेशन में रोलिंग इन देख रहे हैं, तो यही कंडीशन में प्री इंस्पेक्शन हो जाता है। आप लोग का मोटा मोटी आप लोग देखते हैं कि रोलिंग में कुछ आप लोग का फॉल्ट मिला है कि नहीं। इसके बाद टर्मिनेट होने के बाद ये वॉशिंग लाइन में प्लेसमेंट होगा। जब वॉशिंग लाइन में आप लोग का प्लेसमेंट होगा तो इसका पूरा फुल एग्जामिनेशन होगा या प्राइमरी एग्जामिनेशन होगा। Condemning material to be sent to store on, तो जो भी मटेरियल कंडम हो जाता है तो यही कंडीशन में इसको स्टोर को भेज दिया जाता है। तो इसके लिए आप लोग का जो नोट बनता है स्टैंडर्ड फर्म रहता है, जिसमें कि आप लोग का कंडम मटेरियल का पूरा डिटेल्स आप लोग को देना पड़ेगा। तो ये आप लोग का जो फर्म हो जाएगा या नोट्स हो जाएगा, ये होगा डी एस एट नोट्स, जिसका कि जो फर्म संख्या S one five three nine होता है, ये होता है S one five three nine, इसको याद रखिए। यही फर्म के माध्यम से ही कंडोम मटेरियल का डिटेल्स देके इसको स्टोर को भेजा जाएगा। Direct worker is admissible to get dash percent bonus. तो यहीं पर देखिए जैसे कि ऊपर में ही बताया गया है डायरेक्ट वर्कर को हंड्रेड परसेंट आप लोग का मिलता है। इसी हिसाब से ये एसेंशियली इनडायरेक्ट वर्कर के लिए एटी परसेंट और आप लोग का इनडायरेक्ट जो वर्कर होगा उनको नो इंसेंटिव बोनस, उनको इंसेंटिव बोनस मिलता नहीं। Who is the financial adviser to the head of the workshop. तो वर्कशॉप के लिए फाइनेंशियल एडवाइजर कौन होंगे, तो ये हो जाएंगे डेप्यूटी चीफ अकाउंट ऑफिसर या वर्कशॉप अकाउंट ऑफिसर, ये हो जाएंगे फाइनेंशियल एडवाइजर वर्कशॉप के लिए। ऑप्शन ए के साथ चलिए। C O ए सी ए जो है, सी ए ओ इसका फुल फॉर्म है चीफ अकाउंट्स ऑफिसर, या इसको बोल सकते हैं W A O workshop account officer, workshop accounts officer. Group C staffs having completed 20 years and more but less than 25 years of service are entitled to get post retirement passes at the rate of। तो यहीं पर देखिए ग्रुप सी स्टाफ हो या ग्रुप सी और ग्रुप डी दोनों स्टाफ के लिए अभी अगर ये लोग 20 साल कंप्लीट कर लिए हैं नया रूल के अनुसार, तो इन लोग को दो सेट आप लोग का पोस्ट रिटायरमेंट कम्प्लीमेंट्री पास मिलेगा, पीआरसीपी जिसको बोलते हैं post retirement complementary pass. Retirement होने के बाद अगर इनका सर्विस अगर 20 साल कंप्लीट हो गया है तो ये कंडीशन में उनको दो सेट पर एनम, एक साल में दो सेट आप लोग को पास मिलेगा। यही अगर ग्रुप ए और बी ऑफिसर होंगे तो 20 साल कंप्लीट होने के बाद उनको तीन सेट, तीन सेट ये पास मिलेगा। ये भी ज़रूर याद रखें। तो ये क्वेश्चन में था, अगर ग्रुप सी स्टाफ होंगे जो कि 20 साल उनका हो गया लेकिन 25 साल से कम सर्विस है, तो ये कंडीशन में उनको कितना सेट पास मिलेगा, तो इनको दो सेट पास मिलेगा पर एनम, एक साल में दो सेट की संख्या में पास मिलेगा। A guardian can be included in the school pass for, तो देखिए यहीं पर गार्डियन को इंक्लूड करेंगे, पास में शामिल करेंगे, तो इसके लिए आप लोग का क्राइटेरिया दे दिया है। तो यहीं पर क्राइटेरिया में देख लीजिए क्या क्या दिया है, ऑप्शन में चलते हैं। तो यहीं पर देखिए ए बॉय अंडर 18 ईयर्स, अगर 18 साल से कोई भी आप लोग का जो लड़का है ये आप लोग का 18 साल से नीचे है, ये कंडीशन में गार्डियन शामिल होंगे, एकदम सही है। ये गर्ल ऑफ एनी एज, अगर कोई भी लड़की आप लोग का जो है ये कोई भी एज का होगा, ये कंडीशन में गार्डियन शामिल हो सकते हैं स्कूल पास में, ये भी सही है। ये physically handicapped boy above 18 years, अगर फिजिकली हैंडीकैप्ड है कोई तो ये कंडीशन में 18 साल से ऊपर भी रहेंगे तो ये स्कूल पास में गार्डियन शामिल होंगे। तो ये हो जाएगा all of the above, option D के साथ चलिए। Which of the following statement do bear the title of discipline and appeal rule in railways? तो यहीं पर देखिए जो जो रेलवे में आप लोग का अनुशासन एवं अपील नियम है, तो इसका शीर्षक, इसका हेडिंग क्या होता है, तो इसका हेडिंग हम लोग देते हैं the railway servant discipline and appeal rule 1968। यही होता है, प्रॉपर हेडिंग होता है ये आप लोग का डिसिप्लिन एवं अपील रूल के लिए। रेलवे में जो डिसिप्लिन एंड अपील रूल है, तो इसके लिए प्रॉपर जो हेडिंग है वो, वो हो जाएगा आप लोग का the railway servants discipline and appeal rule 1968, option C के साथ चलिए। Which number of standard form is used for issuance of major penalty chargesheet on disciplinary proceedings? तो यहीं पर देखिए आप लोग का मेजर पेनल्टी के लिए बोला है, तो मेजर पेनल्टी के लिए जो स्टैंडर्ड फॉर्म यूज होगा ये हो जाएगा एस एफ फाइव होगा बड़ी शास्ति के लिए। तो इसके साथ साथ एस एफ इलेवन देख लीजिए, ये माइनर पेनल्टी, लघु शास्ति या लघु दंड। S F one simple suspension होता है, निलंबन होता है। The admission in railway school is restricted to, तो यहीं पर देखिए रेलवे स्कूल में जो एडमिशन होगा, जो बच्चे लोग का एडमिशन होगा, इसके लिए क्या प्रतिबंधित है, क्या रेस्ट्रिक्शन है, तो यहीं पर देख लीजिए child ward of railway employees only, जो रेलवे कर्मचारी रहेंगे, जो उनके बच्चे रहेंगे, इनका एडमिशन तो होगा ही होगा। इसके साथ साथ देख लीजिए ऑप्शन सी में जो है outsider to a limited extent on availability of seat, तो जो आउटसाइड, आउटसाइडर रहेंगे इनके लिए लिमिटेड सीट होगा, वो भी आप लोग का सीट को देखते हुए कितना सीट है उसी हिसाब से ही पहले रेलवे एम्प्लॉयज जो रहेंगे, इनका जो बच्चे रहेंगे इनका एडमिशन होगा, उसके बाद आउटसाइडर जो होंगे उनको सीट आप लोग का कितना अवेलेबिलिटी है उसी के अनुसार उनका एडमिशन होगा। तो यहीं पर आप लोग का हो जाएगा A N C, option D के साथ चलिए यही करेक्ट हो जाएगा। Lateral and longitudinal guidance of freight bogie is made by, तो यहीं पर देखिए लेटरल और लॉन्गिट्यूडिनल गाइडेंस फियाट बोगी के लिए किसका माध्यम से ये होगा, तो ये हो जाएगा आर्टिकुलेटेड कंट्रोल आर्म। ये लेटर, लेटरल और लॉन्गिट्यूडिनल जो गाइडेंस है ये आप लोग का फियाट बोगी के लिए पूछा है, तो आईसेफ बोगी के लिए क्या होगा, ऊपर में ही क्वेश्चन में आया हुआ है। तो यहीं पर आप लोग का फियाट बोगी के लिए आर्टिकुलेटेड कंट्रोल आर्म्स दोनों में डिफरेंस समझ लीजिए, उसके बाद ही आंसर लीजिए।
Air spring working pressure in hybrid coach is dash K G per centimetre square. तो ये एल एच बी कोच हो या हाइब्रिड कोच हो, किसी में भी एयर स्प्रिंग में आप लोग का जो सप्लाई जाएगा फीड पाइप प्रेशर ही जाएगा, जो कि आप लोग का सिक्स के जी पर सेंटीमीटर स्क्वायर ये जाएगा। एयर स्प्रिंग वर्किंग प्रेशर जो होगा हाइब्रिड कोच के लिए ये छः के जी पर सेंटीमीटर स्क्वायर होगा। तो यहीं पर देखिए हाइब्रिड जो कोच है इसमें कोच बॉडी क्या होगा, इसमें कोच बॉडी ये एल एच बी का होगा और बॉगी या ट्रॉली क्या लगेगा, ये मॉडिफाइड आईसीएफ बोगी होगा, मॉडिफाइड आईसीएफ बोगी, जो कि इसका सेकेंडरी सस्पेंशन में कॉयल स्प्रिंग नहीं होके एयर स्प्रिंग लगाया जाता है। तो ये होता है hybrid coach, LHB coach body plus modified ICF trolley. Air spring bogie gap maintain between lower plank and upper plank. तो यहीं पर देखिए एयर स्प्रिंग बोगी में गैप हम लोग देखेंगे कितना मेंटेन होना चाहिए, ये लोअर प्लांक और अपर प्लांक के लिए, तो ये हो जाएगा दो सौ पचपन M M. Water tank capacity of ICF coach, ICF coach के लिए वाटर टैंक कैपेसिटी, जैसे कि आप लोग जानते हैं दोनों एंड में कोच का ऊपर में दो दो करके ये चार के संख्या में रहेगा वाटर टैंक। तो एक का कैपेसिटी आप लोग का 450 लीटर होता है, तो टोटल चार टैंक होगा, तो ये आप लोग का 1800 ये टोटल हो जाएगा कैपेसिटी चार टैंक में 450 लीटर करके। ये दोनों बाजू में देखिए ओवरहेड टैंक रहेगा इसमें आईसीएफ कोच में, तो ये आप लोग का अगर मिला देंगे टोटल तो ये 1800 लीटर हो जाएगा। ऑप्शन बी के साथ चलिए। Capacity of auxiliary reservoir used in air spring is dash litre. यहीं पर देखिए ऑक्सिलरी रिजर्वर पूछा, एयर स्प्रिंग में जो ऑक्सिलरी रिजर्वर फिट होता है तो इसका आप लोग का कैपेसिटी पूछ रहा है। तो यहीं पर क्वेश्चन को थोड़ा मॉडिफाई करके इसको समझ लीजिए। जो यहीं पर होना था additional inbuilt auxiliary reservoir, auxiliary reservoir for air spring, तो ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा 60 लीटर। तो ये भी ज़रूर याद रखिए, जो आप लोग का एयर स्प्रिंग में इनबिल्ट एडिशनल जो ऑक्सिलरी रिजर्वर रहेगा ये 60 लीटर का होगा। ऑप्शन बी के साथ चलिए।
Dash is the highest authority of mechanical department in zonal railway. तो जोनल रेलवे में जो मैकेनिकल डिपार्टमेंट से हायर अथॉरिटी रहेंगे वो पीसीएमई साहब हो जाएंगे, ये हो जाएंगे पीसीएमई, ये प्रिंसिपल चीफ मैकेनिकल इंजीनियर। इसी हिसाब से ये देखिए आप लोग का स्टोर डिपार्टमेंट के लिए पीसीएमएम हो जाएंगे, principal chief material manager. PCOM हो जाएंगे ये आप लोग का ऑपरेटिंग डिपार्टमेंट के लिए principal chief operation manager. PCE principal chief engineer. Meaning of TQM is, तो यहीं पर देखिए टीक्यूएम का फुल फॉर्म पूछा है जो कि टोटल क्वालिटी मैनेजमेंट हो जाएगा। इसका पूर्ण रूप या फुल फॉर्म ऑप्शन ए के साथ चलिए, total quality management. The work of limit switch is, यहीं पर देखिए लिमिट स्विच का काम क्या होता है, ये होता है to stop the crane. Crane को अगर बंद करना है तो लिमिट स्विच का यूज कीजिए। Where is research design and standard organisation located? यहीं पर देखिए आरडीएसओ के बारे में बोल रहे हैं, RDSO research design and standard organisation ये कहाँ पर सिचुएटेड है, ये कहाँ पर लोकेटेड है, कहाँ पर स्थित है, तो ये हो जाएगा लखनऊ यूपी में, उत्तर प्रदेश में। ऑप्शन ए के साथ चलिए। Which of the following pairs of regional railways and their headquarters are not true? तो यहीं पर देखिए आप लोग का रेलवे दे दिया गया है और उसका हेडक्वार्टर दे दिया गया है, इसका बीच में कौन सा मैचिंग नहीं हो रहा है वही आप लोग यहीं पर इंडिकेट कीजिए। यहीं पर आप लोग के करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा पहले देख लेते हैं कौन मैचिंग कर रहा है कौन मैचिंग नहीं कर रहा है। तो यहीं पर देखिए north central rail sorry northern railway ये हो जाएगा न्यू दिल्ली, ठीक है। साउदर्न रेलवे साउथ रेलवे ये हो जाएगा चेन्नई। इसके बाद साउथ सेंट्रल रेलवे सिकंदराबाद, ये मैचिंग है। लेकिन यहीं पर देखिए जो सेंट्रल रेलवे है भोपाल, ये मैचिंग नहीं है। ऑप्शन बी में जो है तो सेंट्रल रेलवे इसका हेडक्वार्टर क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा सी एस एम टी हो जाएगा, ये हो जाएगा आप लोग का सी एस एम टी।
छत्रपति शिवाजी महाराज टर्मिनस, ये हो जाएगा छत्रपति शिवाजी महाराज टर्मिनस। तो ये आप लोग का ऑप्शन बी में है जो ये रीजनल रेलवे, ये आप लोग का एक जोन है, एक जोन के साथ इसका हेडक्वार्टर का मैचिंग नहीं है, तो ये हो जाएगा आप लोग का क्या हो जाएगा सेंट्रल रेलवे, ये हो जाएगा सी एस एम टी मुंबई हो जाएगा, जो कि यहीं पर मैचिंग नहीं है। Metro railway is functioning in which of the following Indian states. तो यहाँ पर देखिए मेट्रो रेल के बारे में बोला गया है, तो कौन सा स्टेट में मेट्रो रेलवे काम कर रहा है, फंक्शनिंग हो रहा है, तो ये हो जाएगा वेस्ट बंगाल, वेस्ट बंगाल का कोलकाता में, जो कि इंडिया का पहला ऐसा स्टेट है या मेट्रो सिटी कलकत्ता है जहाँ पर मेट्रो सर्विस शुरू हुआ है। तो ये आप लोग का जो शुरू हुआ था 24 अक्टूबर 1984 को, 24 अक्टूबर 1984 को शुरू हुआ था। ये आप लोग का फर्स्ट टाइम के लिए चला था एस्प्लानेड से भवानीपुर के बीच में, जो कि आज का नेताजी भवन बोलते हैं। तो ये आप लोग का लगभग लगभग साढ़े तीन किलोमीटर, थ्री पॉइंट फोर किलोमीटर्स इतना दूरी ये तय किया था। First metro service, first metro rail service ये भी आता है कोलकाता में, ये शुरू हुआ था। Friction coefficient of K type composite brake block, तो यहीं पर देखिए K type composite brake block के लिए पूछा है फ्रिक्शन कोफिशिएंट, जो कि ये होता है zero point two five. Dash increases with increase in carbon, यहीं पर देखिए क्या क्वेश्चन है, in dash increases with increase in carbon percentage in steel. Steel में अगर कार्बन का मात्रा अगर परसेंटेज बढ़ जाता है, ये कंडीशन में इसका कौन सा क्वालिटी है ये इंक्रीज हो जाएगा, तो ये भंगुरता ब्रिटलनेस प्रॉपर्टी जो है यही इंक्रीज हो जाएगा अगर स्टील में कार्बन का परसेंटेज बढ़ा दिया जाए। ऑप्शन ए के साथ चलिए।
What is the condemning limit of L H B wheel diameter? तो यहीं पर देखिए ऑप्शन चलते हैं, L H B wheel diameter, condemning wheel diameter पूछा है एल एच बी कोच का, तो ये हो जाएगा आठ सौ पचपन एम एम, जो कि जो व्हील का web thickness fourteen plus three M M होगा वेब थिकनेस, उसी व्हील का ही कंडमनिंग लिमिट होगा आठ सौ पचपन एम एम, एक आठ सौ पैंतालीस एम एम, ये भी condemning limit L H B wheel होता है, जिसका कि वेब थिकनेस, जो व्हील का वेब का जो थिकनेस होगा ये seventeen plus three M M होगा। तो ये भी ध्यान में रखें। ऐसे जनरली आप लोग का नया कंडीशन में एल एच बी व्हील का डायमीटर नौ सौ पंद्रह एम एम होता है और लास्ट शॉप इशू साइज ये कितना होता है eight sixty two M M. तो ज़रूर ये सब डाटा आप लोग याद रखिए। How many shock absorbers are used in L H B coach? L H B coach में कितना शॉक ऑब्जर्वर यूज होता है, डैम्पर्स यूज होता है। रिपीटेड क्वेश्चन, रेगुलर क्वेश्चन, गलती नहीं होना चाहिए। एटीन नंबर्स। जैसे कि प्राइमरी वर्टिकल डैम्पर ये पर बॉगी चार के संख्या में, सेकेंडरी वर्टिकल डैम्पर ये दो के संख्या में, यह डैम्पर दो के संख्या में, सेकेंडरी लेटरल डैम्पर ये एक के संख्या में। ये जो स्पेसिफिकेशन है पर बॉगी का है, एक बॉगी का कॉन्फ़िगरेशन है डैम्पर्स का। तो इसी हिसाब से अगर पर कोच में चलेंगे, एक कोच में, तो दोनों तरफ नौ नौ करके ये अठारह के संख्या में डैम्पर्स हो जाएगा। IOH of ICF coach, IOH of ICF coach is done in the interval of dash month. यहीं पर देखिए इंटरमीडिएट ओवरऑलिंग करेंगे आईसीएफ कोच के लिए, तो इसका आप लोग का इंटरवल कितना हो जाएगा, पीरियडसिटी कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा नाइन मंथ हो जाएगा, नौ महीना। अगर यहीं पर फास्ट अब न्यू बिल्ड आप लोग का आईसीएफ कोच होगा और फास्ट आईओएच अगर पूछा होता तो ये कंडीशन में ट्वेल्व मंथ होता, और इसका जो इसके बाद जो होगा सब्सिक्वेंट आईओएच होगा ये होगा इसके बाद नौ महीना में।
Brake pipe pressure is dash K G per centimetre square. Brake pipe में फाइव के जी पर सेंटीमीटर स्क्वायर और फीड पाइप में ये हो जाएगा छः के जी पर सेंटीमीटर स्क्वायर। और लोकोमोटिव या आरटीआर में, लोकोमोटिव या आरटीआर में जो एमआर में रिजर्वर का प्रेशर कितना रहना चाहिए, ये आठ से दस के जी पर सेंटीमीटर स्क्वायर, ये भी जरूर ध्यान में रखें। Maximum buffer height of goods wagon is dash millimetre. यहीं पर देखिए मैक्सिमम बफर हाइट पूछा है गुड्स वागन के लिए, तो ये ग्यारह सौ पाँच एम एम होगा। अगर ये आप लोग का मिनिमम पूछा होता, ये लोडेड कंडीशन में रहेगा तो ये one zero three zero M M होगा। और मिनिमम एम्प्टी कंडीशन के लिए हम लोग देखेंगे तो one zero nine zero M M, ये ज़रूर याद रखें। Friction coefficient of K type composite brake block is, यहीं पर देखिए रिपीट हो गया क्वेश्चन, तो ये हो जाएगा zero point two five. K type composite brake block के लिए friction coefficient zero point two five. Which bearing is used in Casenave bogie? Casenave bogie में सी टी आर भी यूज होता है। कैट्रिज टेपर रोलर बियरिंग, इसके बारे में भी डाटा देख लीजिए। L H B coach, Vande Bharat coach और गुड्स, गुड्स वागन, ये तीनों में C T R B, cartridge taper roller bearing use होता है। I C F coach, spherical roller bearing, U I C bogie और लोकोमोटिव, इसमें सिलिंड्रिकल रोलर बियरिंग यूज होता है। तो ये भी एडिशनल जो डाटा है इसको याद रखिए, इसको नोट डाउन कर लीजिए। Material of floor seat of Buxton H L is, Buxton H L wagon में फ्लोर सीट के लिए जो मटेरियल यूज होगा वो हो जाएगा stainless steel, I R S M forty four, ये हो जाएगा stainless steel. The standard thickness of compensating ring is, compensating ring का स्टैंडर्ड थिकनेस ये छः एम एम, ये भी repeated question. Permissible variation in wheel diameter of same Casenave bogie of a wagon is dash M M. तो यहीं पर देखिए परमिसिबल वेरिएशन व्हील डायमीटर पूछा है सेम केसनफ बोगी वागन का केस में, तो ये हो जाएगा आप लोग का थर्टीन एम एम। तो वागन का केस में जब भी व्हील चेंज करेंगे या टायर टर्निंग करेंगे, यही कंडीशन में परमिसिबल, अ, डिफरेंस देखा जाता है, परमिसिबल कितना व्हील डाया डिफरेंस होगा ये देखा जाता है। तो वागन का केस में सेम एक्सेल में zero point five M M, same bogie या सेम ट्रॉली में थर्टीन एम एम और सेम वागन में ट्वेंटी फाइव एम एम। तो आप लोग कमेंट सेक्शन में कोचिंग का केस के लिए same axle same bogie same wagon में कितना होगा जरूर कमेंट सेक्शन में बताइए। Permissible limit of deep flange in wheel is dash M M. यहीं पर देखिए डीप फ्लेंज के बारे में बोला गया, तो permissible limit of deep flange in wheel is dash M M, तो ये हो जाएगा थर्टी फाइव एम एम, ये परमिसिबल लिमिट है डीप फ्लेंज के लिए। तो नया कंडीशन में वागन का केस में ये कितना होता है twenty eight point five M M flange का थिकनेस, और आप लोग का कोच का केस में ये twenty nine point four M M, ये भी याद रखें। Thickness of new brake pad in disc brake system is dash M M. तो एल एच बी कोच में जैसे कि डिस्क ब्रेक सिस्टम यूज होता है तो इसमें ब्रेक पैड जो यूज होगा ये ब्रेक पैड का नया कंडीशन में थिकनेस पूछ रहा है थर्टी फाइव एम एम, और इसका जो कंडमनिंग होगा ये हो जाएगा seven M M. Riding index of L H B coach is dash, तो यहीं पर ऑप्शन में जैसे कि देख रहे हैं ऑप्शन सी 2.75, ये एल एच बी कोच के लिए राइडिंग इंडेक्स, तो एल एच बी कोच के लिए 2.5 से 2.75, इसी में ही आप लोग का मिनिमम 2.5 और 2.75 मैक्सिमम है एल एच बी कोच का ये राइडिंग इंडेक्स। आईसीएफ कोच के लिए ये 3.5, वंदे भारत के लिए 3.26, तो ये ज़रूर आप लोग याद रखिए। Choke diameter of PEAB of LHB coach is dash M M. LHB coach के लिए पैसेंजर इमरजेंसी अलार्म वाल्व का चोक होल डाया पूछा है जो कि उन्नीस एम एम होता है, और ये अगर आईसीएफ कोच के लिए होता तो ये हो जाता eight M M. Choke diameter of PEAB of LHB coach is dash M M, ये क्वेश्चन रिपीट हो गया है सिंपल, ये नाइनटीन एम एम। जो पैसेंजर इमरजेंसी अलार्म वाल्व होता है इसका चोक होल डाया एलएचबी कोच के लिए उन्नीस एम एम, आईसीएफ कोच के लिए eight M M. New wheel diameter of Fiat bogie of LHB coaches, तो यहीं पर देखिए एलएचबी कोच में जो फियाट बगी यूज होता है इसमें आप लोग का व्हील डायमीटर नया कंडीशन में पूछ रहे हैं जो कि 915 एम एम होता है। इसके बारे में ऊपर में ऑलरेडी बताया गया है।
Slackless drawbar is used in dash wagon. तो यहीं पर देखिए एस एल डी जो होता है स्लैकलेस ड्रॉबर, ये यूज होता है बी एल सी वागन में। जैसे कि एक बी एल सी आप लोग का जो यूनिट में, एक यूनिट में जैसे कि पाँच कार या पाँच वागन रहता है, तो दोनों एंड में ए कार रहेगा और बीच में तीन बी कार रहेगा। तो ऐसे पाँच वागन को लेके ही एक यूनिट बनता है, बी एल सी का यूनिट बनता है। तो यहीं पर आप लोग का ए एंड में हमेशा जो फिटिंग होगा ये सी बी सी फिटिंग होगा, और इनसाइड में जो आप लोग का रहेगा ये रहेगा एस एल डी रहेगा, स्लैकलेस ड्रॉबर रहेगा। DCP type of fire extinguisher is suitable to extinguish dash fire. तो यहाँ पर देखिए dry chemical powder type, DCP का full form dry chemical powder. ये टाइप का फायर एक्सटिंग्विशर आप लोग का सूटेबल है किस प्रकार का फायर को बुझाने के लिए। तो जो अग्निशामक यूज होगा डीसीपी टाइप का, ये हर किसी प्रकार का आग को बुझा सकता है। अगर ये डीजल से भी आग लगता है, इलेक्ट्रिक से आग लगता है, पेट्रोल से आग लगता है, तो भी डीसीपी टाइप में हम लोग इसको एक्सटिंग्विश कर सकते हैं, बुझा सकते हैं। तो वहीं पर ऑप्शन डी के साथ चलिए, all, all of the above हो जाएगा। Permissible limit of sharp flange of wheel is dash M M. यहीं पर देखिए परमिसिबल लिमिट पूछा है शार्प फ्लेंज के लिए, तो व्हील का शार्प फ्लेंज के लिए यहीं पर जो ऑप्शन दिया गया है ये हो जाएगा none of the these, none of these हो जाएगा, कोई भी होगा नहीं। तो जैसे कि नया डायमेंशन देखेंगे, नया डायमेंशन, न्यू डायमेंशन, ये न्यू डायमेंशन जो होगा टिप ऑफ द फ्लेंज, नया कंडीशन में tip of the flange, flange का टिप में ये नया कंडीशन में 14.5 एम एम, अगर 5 एम एम और लेस, इसका अगर आप लोग का जो डायमेंशन होगा ये 5 एम एम और इससे कम हो जाएगा, यही कंडीशन में इसको बोलेंगे शार्प फ्लेंज। तो ऑप्शन में है नहीं, तब आप लोग ऑप्शन डी के साथ चलिए, none of this. In empty condition Buxton piston stroke is dash M M. Buxton wagon के लिए पिस्टन स्ट्रोक एम्प्टी कंडीशन में 85 प्लस माइनस टेन एम एम। अगर ये लोडेड कंडीशन के लिए पूछा होता तो 130 प्लस माइनस टेन एम एम।
Buxan H L feed pipe pressure is dash K G per centimetre square. तो बक्सन एच एल में जैसे कि ट्विन पाइप सिस्टम अगर यूज किया जा रहा है तो ये कंडीशन में फीड पाइप का प्रेशर छः के जी पर सेंटीमीटर स्क्वायर होगा और बीपी पाइप का प्रेशर पाँच K G per centimetre square. Track gauge distance on a straight track is dash millimetre. Track gauge का डिस्टेंस लेंगे, अगर स्ट्रेट ट्रैक में लेंगे तो ये कितना होगा one six seven six plus minus six M M. Option A के साथ चलिए, सोलह सौ छिहत्तर plus minus six M M हो जाएगा। तो जैसे कि यहीं से ही आप लोग का क्वेश्चन आता है टाइट गेज। तो टाइट गेज किसको बोलेंगे, one six seven zero M M और लेस। ये देखिए सो-, सोलह सौ सत्तर एम एम या इससे कम हो जाएगा तो ये कंडीशन में उसको बोलेंगे टाइट गेज। स्लैक गेज किसको बोलेंगे, अगर one six eight two M M और मोर, सोलह सौ बयासी एम एम या इससे ज़्यादा हो जाएगा तो इसको स्लैक गेज बोलेंगे। तो ये भी याद रखिए, इसी से ही आप लोग का वन सिक्स सेवन जीरो और one six eight two M M आ रहा है, जो कि आप लोग का इसमें दिया गया है tolerance plus minus six M M. तो चलिए फ्रेंड्स, यहीं पर आप लोग का खत्म हो रहा है जो ADRA DIVISION south eastern railway का C N W technician three post के लिए जो डिपार्टमेंटल एग्जाम हुआ था। तो जो भी फ्रेंड्स अभी तक नहीं जुड़े हैं जल्द से जल्द जुड़ जाइए, ऐसे ही जानकारी वीडियो आप लोग को बराबर मिलेगा। तो ये चैनल में आप लोग क्लरिकल पोस्ट के साथ साथ operating department, C N W department, ये सबका आप लोग का डिपार्टमेंटल क्वेश्चन सॉल्व हो रहा है। तो फिर एक डिपार्टमेंटल क्वेश्चन लेके आप लोग के सामने हाजिर होंगे। तब तक के लिए बढ़िया से प्रैक्टिस कीजिए, प्रिपरेशन कीजिए। जय हिंद दोस्तों।